Paneer तो सब्ज़ी बनाने के लिए होती है, पर ये क्या paneer तलने डाल दिया। आज मेरे घर में एक बहुत ही बड़े होटल के शेफ़ आए हुए थे। उनको हमने बोला, शेफ़ साहब, आज ऐसी paneer बनाओ कि जो हमने आज तक नहीं खाई होगी। उन्होंने क्या किया, paneer के पूरे गट्ठे को ही तेल में तलना स्टार्ट कर दिया। मैंने कहा, शेफ़ साहब, paneer को इस तरह से तेल में कौन तलता है? तो उन्होंने कहा, आप बस देखते जाओ, मैं आज आपको paneer की ऐसी यूज़ बताऊँगा जो आपको बड़े से बड़े फाइव स्टार होटल्स के शेफ़ भी नहीं बता पाएँगे। मैंने कहा, वाह, फिर तो आज मज़े ही आ जाएँगे। उन्होंने paneer को तलने के बाद एक पानी के कटोरे में डाल दिया। मैंने कहा, शेफ़ साहब, पहले तो आप paneer को तल लेते हो, उसके बाद आप इसे पानी में क्यों डाल रहे हो? तो उन्होंने कहा, पानी में डालने से paneer सॉफ्ट रहेंगे और इसका सारा तेल पानी में ही छूट जाएगा। उसके बाद उन्होंने उसी तेल में चार साबुत प्याज, तीन हरी मिर्च और कुछ लहसुन भी डाल दिए। फिर मैंने शेफ़ साहब से पूछा कि अब ये क्या कर रहे हो शेफ़ साहब, क्योंकि मैंने कभी इस तरह से प्याज को हरी मिर्च और लहसुन के साथ तेल में तलते हुए नहीं देखा। फिर वो बोले, सारा खेल तो इसी में है मेरे भाई। मैंने कहा अच्छा। इसके बाद उन्होंने इसमें तीन टमाटर भी डाल दिए। मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था ये क्या हो रहा है। उन्होंने तीन चार मिनट तक सारी चीज़ों को तलने के बाद उसे एक प्लेट में निकाल लिया। मैं मन ही मन सोचा, अब ये क्या करने वाले हैं। उतने में ही उन्होंने कुछ काजू और बादाम को भी इसी तेल में तलने डाल दिया। इसे देख मुझे लगा कहीं ये शाही paneer तो नहीं बना रहे हैं। फिर मैं सोचा, पर शाही paneer तो इस तरह से नहीं बनता। मैं तो अब और भी कंफ्यूज हो गया था कि ये क्या बन रहा है। फिर उन्होंने काजू बादाम को भी उसी प्लेट में हल्का तल के निकाल लिया। मैं बस ये चाह रहा था कि आज कुछ भी बने लेकिन टेस्टी वो ज़रूर हो। फिर उन्होंने सारी चीज़ों को मिक्सी के जार में डालकर उसका पेस्ट बना लिया। अब उन्होंने गैस में एक कढ़ाई चढ़ाई और उसमें हल्का तेल डाल दिया। तेल गर्म होते ही उसमें दो तीन तेज़ पत्ते डाले और बारीक कटे हुए लहसुन डाल दिया। फिर उसमें दो तीन कटी हुई हरी मिर्च भी डाल दी। फिर उसे हल्का भून लिया। हल्का भूनने के बाद उसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज भी डाल दिए और प्याज को गोल्डन ब्राउन होते तक भून लिया। उसके बाद उसमें जो प्याज, काजू, टमाटर वाली पेस्ट तैयार की थी ना, वो भी डाल दिए और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब मुझे थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा था कि ये क्या होने वाला है। अब मिक्सी में जो थोड़े मसाले बचे थे उसमें थोड़ा पानी डाल के हम इसी में डाल देंगे और फिर इसको अच्छे से चला लेंगे। इसमें से बहुत ही बेहतरीन खुशबू आना स्टार्ट हो गए थे। कुछ मिनट इसे चलाने के बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। इसकी खुशबू इतनी प्यारी आ रही थी कि क्या बताऊँ आपको। फिर उसमें उन्होंने कुछ मसाले डाले, जैसे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। फिर उसको खूब अच्छे से भूनने लगे। भूनते भूनते वो इतने अच्छे से भून गए थे कि वो मसाले एकदम आधे हो गए। जब मसाले अच्छे से भून गए तब उन्होंने उसमें पानी डाल दिया। आपको जितनी ग्रेवी करनी है उस अनुसार पानी डाल सकते हैं। पानी डालते ही जैसे उबाल आना स्टार्ट हो गया, उसमें जो paneer हमने तला था उसको भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर इसी में डाल।